हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से Toshin Tech चैनल में। दोस्तों अगर आप यूज़ करते हैं realme का कोई भी डिवाइस, realme का कोई भी स्मार्टफोन, तो आज की जो वीडियो है बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है, क्योंकि आज इस वीडियो में मैं आपको realme के स्मार्टफोन्स के लिए एक न्यू slidebar के बारे में बताने वाला हूँ, जिससे कि आपके फ़ोन का यूज़ करने का जो एक्सपीरियंस है बहुत ही अच्छा होने वाला है। यहाँ पर दोस्तों बहुत ही यूज़फुल ये जो slidebar है वो होने वाला है। दोस्तों हमें कलरओएस के वर्जन 5.2 में जो slidebar मिला था वही हमें कलरओएस के वर्जन 6 में भी देखने को मिलता है। देख सकते हैं कुछ इस तरह का slidebar देखने को मिलता है, लेकिन दोस्तों यहाँ पर ज़्यादा कस्टमाइजेशन के ऑप्शन जो है हमें देखने को नहीं मिलते हैं। लेकिन दोस्तों मैं जिस slidebar के बारे में बात कर रहा हूँ यहाँ पर मैं इसको ओपन करके दिखाता हूँ, इसके फीचर्स भी दिखाता हूँ। डेफिनेटली आपको बहुत ही पसंद आने वाला है और बहुत ही यूजफुल होने वाला है। यहाँ पर देख सकते हैं इस तरह से slidebar ओपन होता है और इसको यहाँ पर आपको इस तरह से होल्ड करके रखना है। यहाँ पर दोस्तों जितनी भी ऐप्स आप recently ओपन करेंगे वो सारी ऐप्स यहाँ पर आ चुकी है, और जैसे मैं यहाँ पर जो भी जिस भी ऐप पर लाकर इसको छोड़ता हूँ तो वो जो ऐप है वो क्विकली ओपन हो जाएगी। तो इस तरह से दोस्तों यहाँ पर आपको जो रिसेंट ऐप्स है वो सारी आ जाएगी और यहाँ से आपको बहुत सारे फीचर्स भी देखने को मिलते हैं। अगर आप इसको थोड़ा आगे की तरफ लाकर और इस तरह से नीचे लाकर छोड़ते हैं तो देख सकते हैं कि जो नोटिफिकेशन पैनल है वो डाउन हो चुका है। साथ ही यहाँ पर अगर आप यहाँ पर इस slidebar को ओपन करने के बाद में अगर थोड़ा सीधा ले जाने के बाद में यहाँ पर छोड़ते हैं तो आपने जो लास्ट ऐप ओपन की होगी वो ओपन हो जाएगी। जैसे यहाँ पर मैंने सेटिंग्स ओपन की थी तो देख सकते हैं सेटिंग्स है वो थोड़ा आगे की तरफ स्वाइप करने के बाद में ओपन हो चुके हैं। इस तरह से काफ़ी क्विकली जो ऐप्स है वो यहाँ पर ओपन हो जाएगी। साथ ही यहाँ पर इसको थोड़ा आगे की तरफ लाकर ऊपर की तरफ लाकर आप अगर यहाँ पर छोड़ते हैं तो देख सकते हैं जो फेवरेट ऐप्स की ग्रिड है वो ओपन हो जाएगी। यहाँ से आपको ऊपर कुछ कंट्रोलर्स देखने को मिलते हैं, यहाँ पर आप ब्राइटनेस एडजस्ट कर सकते हैं। साथ ही यहाँ पर वॉल्यूम और मोबाइल डेटा को भी यहाँ पर आप जो है कंट्रोल कर सकते हैं। देख सकते हैं यहाँ पर कुछ इस तरह से आपको जो टॉर्च है वो भी ओपन हो, जो वो जो टॉर्च है वो भी यहाँ से ऑन हो चुकी है। तो दोस्तों इस तरह से बहुत सारे कंट्रोल्स आपको इसमें देखने को मिल जाएंगे, बहुत सारी जो कस्टमाइजेशन, बहुत सारे फीचर्स आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। देख सकते हैं मैं यहाँ से जो टॉर्च है उसको बंद कर देता हूँ। तो बेसिकली मैंने एक ऐप के मदद से किया है, तो उस ऐप को कैसे आपको इंस्टॉल करना है, उसके बाद में इंस्टॉल करने के बाद में आपको क्या-क्या सेटिंग्स करनी है, उसके लिए आपको मेरे साथ वीडियो में एंड तक ज़रूर बने रहना है, क्योंकि ऐप को इंस्टॉल करने से कुछ नहीं होगा, आपको क्या-क्या सेटिंग्स करनी है वो सभी मैं डिटेल्स में आपको बताने वाला हूँ। उम्मीद है दोस्तों आपको ये वीडियो और ये जो slidebar है बहुत ही पसंद आने वाला है और बहुत ही यूजफुल आपके लिए होने वाला है। तो वीडियो में आपको मेरे साथ एंड तक ज़रूर बने रहना है, कहीं पर भी स्किप नहीं करना है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, क्योंकि आपके लिए मैं इसी तरह की इंटरेस्टिंग वीडियोस लेकर आता रहता हूं। तो दोस्तों यहां पर सबसे पहले बात कर लेते हैं कि किसी भी realme के स्मार्टफोन में हमें यह slidebar जो है इंस्टॉल करने के लिए क्या करना है। सिंपली से चले जाना है डिस्क्रिप्शन में, वहां पर मैंने एक ऐप का लिंक दे दिया है, उस ऐप को आपको डाउनलोड कर लेना है। लेकिन दोस्तों ऐप को डाउनलोड करने के बाद में क्या क्या सेटिंग्स आपको करनी है वो सभी मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों आपको देख सकते हैं कि इस ऐप का जो नाम है डाउनलोड करने के बाद में यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरह की जो जो आइकन है वो आपको देखने को मिल जाएगा। स्विफ्टली स्विच इस ऐप का नाम है और आप जब फर्स्ट टाइम इस ऐप को ओपन करेंगे तो देख सकते हैं कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि नीचे एक एरो का ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा है, इसको आपको क्लिक करना है और आपको नेक्स्ट करते जाना है। तो देख सकते हैं यहाँ पर जो परमिशन है उनको आपको अलाउ करनी है। यहाँ पर सबसे पहले आपको फ्लोटिंग विंडो की परमिशन को अलाउ करनी है, उसके लिए आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आपको स्क्रॉल डाउन करने के बाद में स्विफ्ट स्विच को सर्च करना है। यहाँ पर देख सकते आपको यहाँ से इनेबल कर देना है। उसके बाद में आ जाना है बैक। बैक आने के बाद में यहाँ पर आपको सेकंड वाली जो परमिशन है उसको आपको अलाउ करने के लिए यहाँ पर आपको स्विच यहाँ पर सर्च करना है और यहाँ से आपको इसको इनेबल कर देना है। इनेबल करने के बाद में देख सकते हैं यहाँ पर हमें जो लास्ट वाली एसेसिबिलिटी सर्विस है उसको ऑन करना है। तो यहाँ पर हमें इसको इनेबल करने के लिए देख सकते हैं इनेबल के ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करने के लिए स्विफ्टली स्विच को सेलेक्ट करके यहाँ से इसको ऑन कर देना है। तो यहाँ पर दोस्तों सारी जो परमिशन है वो अलाउ हो चुकी है और अब हम चलते हैं बैक। बैक आने के बाद में कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखेगा और यहाँ से हमें ओके करना है। ओके करने के बाद में देख सकते हैं कुछ इस तरह का इंटरफेस जो है यहाँ पर इस ऐप का हमें देखने को मिलता है। तो चलिए अब जल्दी से इस slidebar को ओपन करके देख लेते हैं कि यहाँ ये slidebar जो है किस तरह से ओपन होती है। तो यहाँ पर अगर आप साइड में ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पर आपको एक slidebar हल्का सा जो देखने को मिल रहा है, इसको स्वाइप करके स्लाइड करना है। देख सकते हैं यहाँ पर आप इसको स्वाइप करते हैं तो ये जो slidebar है वो ओपन हो जाएगा। तो दोस्तों बेसिकली ये जितनी भी ऐप्स आप देख रहे हैं वो सारी रिसेंट ऐप्स है जो आप रिसेंटली ऐप्स यूज़ करते हैं, सारी जो ऐप्स है वो यहाँ पर आ चुकी है। साथ ही यहाँ पर ऊपर आपको डेट देखने को मिल जाएगी, टाइम देखने को मिल जाएगा, साथ ही यहाँ पर बैटरी के परसेंटेज भी यहाँ पर शो हो जाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पर अगर आप इसको यूज़ कैसे करना है उसके लिए आपको सिंपली से यहाँ से इसको स्लाइड करने के बाद ओपन करना है। ओपन करने के बाद में आपको टच करके होल्ड करके रखना है और जिस भी ऐप आइकन पर आप इसको लाकर फिंगर को लाकर छोड़ेंगे तो आपकी वो ऐप जो है ओपन हो जाएगी। तो दोस्तों इस तरह से देखते हैं बहुत ही क्विक, इस तरह से आप बहुत ही क्विकली ऐप्स को ओपन कर सकते हैं और बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स इस ऐप का जो है हमें देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर देख सकते हैं मैं सेटिंग को ओपन कर लेता हूँ। सेटिंग को ऑप्शन, सेटिंग को ओपन करने के बाद में यहाँ पर हमें एक और फीचर देखने को मिल जाता है। अगर आप इसको यहाँ पर स्लाइड करने के बाद में थोड़ा आगे लाकर जो है स्वाइप करते हैं तो देख सकते हैं यहाँ पर आगे ला करके छोड़ देने के बाद में जो लास्ट ऐप आपने ओपन की होगी वो जो है ओपन हो जाएगी। तो इस तरह से जो हमने सेटिंग ओपन की थी लास्ट में वो सेटिंग्स यहाँ पर ओपन हो चुकी है। उसी तरह से अगर आप यहाँ पर इसको स्लाइड करने के बाद में इन ऐप्स से थोड़ा आगे की तरफ होल्ड करके रखेंगे और थोड़ा नीचे की तरफ लाएंगे तो देख सकते हैं कि जो नोटिफिकेशन पैनल है वो डाउन हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर आपको एक और ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। अगर आपको स्लाइड करके थोड़ा ऊपर की तरफ लाकर छोड़ देते हैं तो देख सकते हैं कि यहाँ से जो फेवरेट ऐप्स की ग्रिड है वो ओपन हो जाएगी। यहाँ से आप इन कंट्रोलर्स को कंट्रोल कर सकते हैं। देख सकते हैं यहाँ पर अगर मैं टॉर्च को ओपन करना चाहता हूँ, टॉर्च ऑन करना चाहता हूँ तो देख सकते हैं कि जो टॉर्च है जो टॉर्च है वो ऑन हो चुकी है। इसी तरह से यहाँ पर आपको बहुत सारे कंट्रोल्स जो है देखने को मिल जाएंगे। सारे कंट्रोल्स को आप यहाँ से जो है यूज़ कर सकते हैं। तो मैं टॉर्च को ऑफ कर देता हूँ। ऑफ करने के बाद में यहाँ पर ब्राइटनेस कंट्रोल का भी ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। अगर आपको ब्राइटनेस कंट्रोल करनी है तो उसके लिए आपको इसकी परमिशन को अलाउ करना है। परमिशन अलाउ करने के बाद में यहाँ से आपको ब्राइटनेस कंट्रोल करने का ऑप्शन भी जो है देखने को मिल जाएगा। तो देख सकते हैं मैं ब्राइटनेस कंट्रोल आपको करके दिखा देता हूँ कि यहाँ पर आपको ब्राइटनेस कंट्रोल का भी ऑप्शन इसमें देखने को मिल जाएगा। तो इस तरह से आप जो है इसमें बहुत सारे फीचर्स को यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही क्विकली आपको इसका रिस्पॉन्स देखने को मिलने वाला है। दोस्तों बहुत ही यूजफुल होने वाला है और आप जो है इसको यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए अब आपको इसमें जो कस्टमाइजेशन है वो बता देता हूँ कि यहाँ पर आपको क्या क्या कस्टमाइजेशन देखने को मिल जाएंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको इसको ऐप को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद में देख सकते हैं कि कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पर दोस्तों ऊपर जनरल में जो आप देख रहे हैं सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, साथ ही एच वन, एच टू और एच थ्री। दोस्तों आपको यहाँ पर एच वन वाली जो एच वन का जो ऑप्शन है वही आप इनेबल कर सकते हैं। एच टू और एच थ्री इस ऐप में जो है इनेबल नहीं होगा क्योंकि वो जो है आपको प्रो वर्जन में देखने को मिलेगा। तो चलिए यहाँ पर आपको जनरल में क्या क्या सेटिंग्स देखने को मिलती है वो सभी मैं आपको दिखा देता हूँ। दोस्तों मैं आपको यहाँ पर कुछ ज़रूरी सेटिंग्स को ही दिखाऊंगा, नहीं तो वीडियो जो है बहुत ही लंबा हो जाएगा। यहाँ पर आपको अगर रिसेंट ऐप में ओपन कर, रिसेंट ऐप को ओपन करते हैं उसके बाद में नीचे आते हैं तो यहाँ पर आप इसकी साइज़ को सेट कर सकते हैं। साथ ही यहाँ पर आप इसके सर्कल की साइज़ को भी सेट कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख देख सकते हैं 95 डीपी पे अभी ये सेट है। अगर आप इसको यहाँ से बढ़ाते हैं तो बढ़ाने के बाद में देख सकते हैं कि जो इस सर्कल की जो साइज़ है वो बढ़ जाएगी। तो देख सकते हैं इस तरह से आप जो है यहाँ पर सर्कल को कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर अराउंड 90 रख लेता हूँ। उसके बाद में यहाँ पर आपको जो स्टे ऑन स्क्रीन का ऑप्शन देखने को मिल रहा है वो अभी ऑन है। अगर आप इसको ऑफ करते हैं, ऑफ करने के बाद में जब आप तरह से slidebar को ओपन करते हैं, ओपन करने के बाद में यहाँ पर आप जब भी स्क्रीन को छोड़ देते हैं तो ये जो slidebar है वो हाइड हो जाएगा। इसको स्टेबल रखने के लिए आपको क्या करना है, इस ऑप्शन को यहाँ से ऑन रखना होगा। इसको अगर आप यहाँ से ऑन रखते हैं, ऑन रखने के बाद में जब भी आप इस slidebar को जो है ओपन करते हैं उसके बाद में आप इसको होल्ड नहीं करते हैं तो भी ये slidebar जो है स्टेबल हो जाएगा। तो इस तरह से आप जो है इस slidebar को स्टेबल रख सकते हैं। तो यहाँ पर अगर बात करते हैं नेक्स्ट सेटिंग के तो देख सकते हैं यहाँ पर हम चलते हैं बैक, और बैक आने के बाद में यहाँ पर जो क्विक एक्शन है उसमें यहाँ पर क्या क्या देखने को मिलता है तो देख सकते हैं यहाँ पर जो जितने भी आपको यहाँ पर चार ऑप्शन देखने को मिल रहे हैं उसमें से अभी फर्स्ट वाला ऑप्शन जो है इनेबल है। अगर यहाँ पर हम इन तीनों ऑप्शन को इनेबल करते हैं तो जो हमें यहाँ पर इनके आइकन्स देखने को मिलते हैं, देख सकते हैं मैं थोड़ा आगे की तरफ इसको होल्ड करके रखता हूँ तो यहाँ पर अभी देख सकते हैं आपको एक लास्ट स्टेप का जो इस तरह का आइकन देखने को मिल रहा है, ऊपर यहाँ पर आपको बैक का आइकन देखने को मिल रहा है और नीचे यहाँ पर एक्सटेंड नोटिफिकेशन स्टेटस बार का जो आइकन देखने को मिल रहा है वो इनको ऑन करने के बाद में देखने को नहीं मिलेगा। मैं आपको दिखा देता हूँ, देख सकते हैं यहाँ से अगर मैं इसको बैक को और इन सभी को यहाँ से अगर मैं ऑन कर देता हूँ तो ऑन करने के बाद में वो जो आइकन्स है वो अब यहाँ पर शो नहीं होंगे। देख सकते हैं मैं थोड़ा आगे की तरफ लाता हूँ तो जो लास्ट स्टेप है वो ओपन हो चुका है डायरेक्टली विदाउट किसी आइकन के। इसको ओपन करने के बाद मैं थोड़ा ऊपर की तरफ ले जाकर छोड़ता हूं तो देख सकते हैं फेवरेट ऐप की ग्रिड जो है ओपन हो जाएगी। इसी तरह से यहाँ पर अगर हम इसको स्वाइप करने के बाद में नीचे की तरफ ला के छोड़ते हैं तो देख सकते हैं कि जो नोटिफिकेशन स्टेटस बार जो है वो डाउन हो जाएगा। तो इस तरह से दोस्तों आप इस फीचर को इनको यहाँ से ऑफ करते हैं तो आपको वहाँ पर जो आइकन्स है वो देखने को मिल जाएंगे। साथ ही यहाँ पर आप इसकी साइज़ को सेट कर सकते हैं और इसकी विजिबिलिटी ऑप्शन को भी यहाँ पर आप इसको सेट कर सकते हैं। जब अब चलते हैं यहाँ पर बैक और तो दोस्तों अब चलिए देखते हैं ग्रिड फेवरेट्स में हमें क्या कस्टमाइजेशन देखने को मिलता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो ग्रिड फेवरेट जो है सेट है वो ओनली अभी एक ही ग्रिड सेट है। अगर आप यहाँ पर दूसरी ग्रिड ऐड करना चाहें तो आप इसको ऐड कर सकते हैं। इस तरह से आप अगर ऐड प्लस वाले आइकन पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको शॉर्टकट्स में जाना है और यहाँ पर जो भी ऐप आप सेलेक्ट करते हैं उसकी एक अलग से ग्रिड बनाकर आप जो है सेट कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह से आपको जो ग्रिड है उसमें ये सारे ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं। उसके बाद में यहाँ पर बात करते हैं नेक्स्ट ऑप्शन की, तो यहाँ पर आपको स्टे ऑन स्क्रीन का जो ऑप्शन है वो इनेबल है। यहाँ पर आप इसके इस स्पेस को जो है सेट कर सकते हैं। साथ ही यहाँ पर हॉरिजॉन्टल मार्जिन और वर्टिकल मार्जिन को भी सेट कर सकते हैं।
दोस्तों यहाँ पर
कुछ ज़रूरी सेटिंग्स थी जो मैंने आपको सारी इस ऐप की बता दी है कि किस तरह से आप जो इसको कस्टमाइज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह से आप अपने किसी भी realme के स्मार्टफोन में, साथ ही किसी भी एंड्रॉइड स्मार्टफोन में इस slidebar को यूज़ कर सकते हैं और बहुत ही क्विकली रेस्पॉन्स जो है यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा और बहुत ही यूजफुल ये ऐप जो है होने वाली है। तो दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक करना मत भूलना, क्योंकि आपके एक लाइक से ही अच्छी वीडियोस बनाने का हौसला मिलता है। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना मत भूलना और आगे भी हमारे साथ बने रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना। तो मैं मिलता हूँ आपसे अगले किसी ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो में। Thanks a lot for watching.